अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel cooking with mom. I am here with my new recipe जो कि है Paratha Roll. आज मैं आपको बताऊंगी आपने किस तरह से इसको बनाना है और साथ साथ ट्रिक भी शेयर करूंगी कि आपने इसके पराठे को किस तरह सॉफ्ट बनाना है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। मैंने एक चेस्ट पीस ले लिया है और इन पीसेस को हम छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस में कट कर लेंगे। इस तरह से आपने छोटे छोटे क्यूब्स में इनको काट लेना है। आपने मैरिनेशन के लिए हाफ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है सबसे पहले, half tablespoon lemon juice, one tablespoon सिरका, वन टेबल स्पून सोया सॉस। अब हम ऐड करेंगे इसमें स्पाइसेस। सबसे पहले मैंने गरम मसाला पाउडर लिया half tablespoon, salt half tablespoon, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। One by four tablespoon black pepper powder, half tablespoon सूखा धनिया पाउडर। सबसे इंपॉर्टेंट और ज़रूरी चीज़ chilli flakes half tablespoon, red chilli powder one by four tablespoon और एंड पे इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून दही और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने सारे स्पाइसेस को और चिकन को अच्छे से मिक्स कर लिया और जितनी भी मैंने आपको स्पाइसेस की क्वांटिटी बताई है वो हाफ के जी बोनलेस चिकन की क्वांटिटी है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हम प्रिपेयर करेंगे इसकी डो। इसकी डो बनाने के लिए आपने एक कप मैदा लेना है, साथ में इसमें ऐड करेंगे one tablespoon oil, half tablespoon salt.
पराठे की डो सॉफ्ट बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून दही।
और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके गूंद लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करना है और अच्छे से इसको गूंद लेना है। तो माशाल्लाह से डो को अच्छे से गूंद लिया और अब हम थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे और मूव करते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तरफ आपने कोई पैन या कढ़ाई लेनी है और उसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया और अब हम मैरिनेट किया हुआ चिकन इसमें ऐड कर देंगे और इसको फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसको ढक के फ्राई होने देंगे। तो माशाल्लाह से चिकन अच्छे से फ्राई हो गया और अब हम करेंगे फ्लेम बंद और मूव करेंगे अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ।
डो अच्छे से फूल गई है और अब हम पराठा बनाएंगे रोल के लिए।
इस तरह से डो को आपने फोर हाफ्स में डिवाइड कर लेना है और इस तरह से रोल करके आपने इसका पेड़ा बनाना है। आपने वन बाय वन इस तरह सारी डो के पेड़े बना लेने हैं। अब हम रेडी करेंगे वाइट सॉस। वाइट सॉस बनाने के लिए आपने एक अदद प्याज लेना है और उसको इस तरह से फोर पार्ट्स में कट कर लेना है। छः अदद आप लहसुन लेंगे, one by four tablespoon salt, one by four tablespoon black pepper powder, two to three tablespoon mayonnaise add करेंगे, वन टेबल स्पून ऑयल। अब इसको ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। तो माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत हमने शवारमे के लिए वाइट सॉस रेडी कर ली है और अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब वन बाय वन हम लोगों ने जो पेड़े किए थे उसको अच्छे से बेल लेंगे।
हमने वन बाय वन अच्छे से करके चारों पेड़ों को बेल लिया है। बाद आपने तवे या पैन को अच्छे से गर्म कर लेना है और बेली हुई रोटी उस पर डाल देनी है। तो थोड़ा सा ऑयल हम यूज़ करेंगे। ये देखें, दही ऐड करने की वजह से बिल्कुल ये सॉफ्ट रोटी बनी है। ब्रेड जो है हम लोगों ने शौरमे के लिए रेडी की है, ये बिल्कुल सॉफ्ट बनी है क्योंकि हम लोगों ने इसमें दही ऐड किया था। ये रेडी हो गई और अब हम इसे उतार लेंगे। उसके बाद हम अच्छे से इसके ऊपर चिली सॉस अप्लाई कर देंगे।
जो वाइट सॉस रेडी की थी अब हम वो लगाएंगे।
उसके बाद चिकन इसके ऊपर हम लोग ऐड करेंगे। चिकन ऐड करने के बाद हम लोग इसमें प्याज ऐड करेंगे जो हम लोगों ने रिंग शेप में कट किए हैं। उसके बाद हम लोग इसमें थोड़ा सा सैलड ऐड कर देंगे। आपने बहुत ही एहतियात के साथ एक एंड से इस तरह से पकड़ना है और इसको फोल्ड कर देना है। तो ये देखें कितने ही अच्छे तरीके से बहुत ही ईजीली फोल्ड हो गया है।
माशाल्लाह से ये है हमारी आज की recipe की फ़ाइनल लुक। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much for watching my video. Stay connected with us. अल्लाह हाफिज़। Yummy. Thank you mom.